So what's up guys, first of all welcome to our channel help hai beta.
नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो में हम उन क्वेश्चन के बारे में जानेंगे जो विगत वर्षों में कई एग्जाम में पूछे जा चुके हैं और आगे भी इनकी पूछे जाने की संभावनाएं बहुत अधिक है। तो वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है, वीडियो आप अंत तक देखिएगा। क्वेश्चन फर्स्ट है, देश के प्रथम मार्शल आर्ट्स विश्वविद्यालय की स्थापना कहाँ की गई है? ऑप्शन है जोधपुर, उदयपुर, हिसार या फिर जयपुर में। तो दोस्तों वीडियो में जितने भी क्वेश्चन दिए जाएंगे सबका आंसर गैस करने के लिए आपको तीन सेकंड का समय मिलेगा। तो इस क्वेश्चन के लिए आपका समय शुरू होता है अब। आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी उदयपुर। देश के प्रथम मार्शल आर्ट्स विश्वविद्यालय की स्थापना उदयपुर में की गई थी। क्वेश्चन सेकंड है, महात्मा गांधी के पांचवें पुत्र के नाम से किसे जाना जाता है? आंसर होगा option number B Jamnalal Bajaj ji को। महात्मा गांधी के पांचवें पुत्र के नाम से जमनालाल बजाज जी को जाना जाता है। क्वेश्चन थर्ड है, ब्रह्मा विष्णु और महेश की त्रिमूर्ति वाला प्रसिद्ध मंदिर किस शहर में है? आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी सुचिंद्रम में। ब्रह्मा विष्णु और महेश की त्रिमूर्ति वाला प्रसिद्ध मंदिर सुचिंद्रम में है। क्वेश्चन फोर है, वर्धमान महावीर कौन से तीर्थकर थे? आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी चौबीसवें तीर्थकर। वर्धमान महावीर चौबीसवें तीर्थकर थे। क्वेश्चन फाइव है, पीपल पर मीनाकारी की कला का संबंध किससे है? आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए जयपुर और अलवर से। पीपल पर मीनाकारी की कला का संबंध जयपुर और अलवर से है। क्वेश्चन सिक्स है, उत्तराखंड राज्य का प्रसिद्ध कार्बेट नेशनल पार्क निम्नलिखित में से किस जिले में स्थित है? आंसर होगा option number A Nainital. Uttarakhand राज्य का प्रसिद्ध कार्बेट नेशनल पार्क नैनीताल जिले में स्थित है। क्वेश्चन सेवन है, राजस्थान की सीमा कितने राज्यों की सीमाओं को स्पर्श करती है? आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए पांच राज्यों को। राजस्थान की सीमा पांच राज्यों की सीमाओं को स्पर्श करती है। क्वेश्चन एट है, मुस्लिम धर्म में किस अंक को शुभ माना जाता है? आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी सात सौ छियासी अंक को। मुस्लिम धर्म में सात सौ छियासी अंक को शुभ माना जाता है। क्वेश्चन नाइन है, राज्य की आकस्मिकता निधि किसके द्वारा संचालित की जाती है? आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी राज्य का राज्यपाल द्वारा। राज्य की आकस्मिकता निधि राज्य के राज्यपाल द्वारा संचालित की जाती है। क्वेश्चन टेन है, निम्नलिखित वर्गों में से किसमें जंतुओं की संख्या सबसे अधिक होती है?
आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी इंसेक्टा। निम्नलिखित वर्षों में से इंसेक्टा जंतुओं की संख्या सबसे अधिक होती है। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें और हमारे चैनल पर स्टडी से रिलेटेड कंटेंट हमेशा प्रोवाइड की जाता है तो चैनल को Subscribe जरूर कर ले और बेल आइकन को भी प्रेस कर ले, जिससे कि आपको आने वाली सभी वीडियो की नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम मिलती रहे। तो चलिए हम मिलते हैं किसी अगली वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care.